नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains पर। मैं पंकज तिवारी फिर आपके लिए लेकर के आए हैं कक्षा ग्यारहवीं की शाश्वती, जो हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारहवीं की शाश्वती का नौवां पाठ। उसी नौवें पाठ का आज हम लेकर के आए हैं आपको परीक्षा प्रतियोगी प्रश्नाः, अर्थात ऐसे जो परीक्षा से उपयोगी बहुत सारे प्रश्न आपको मिलेंगे, इसलिए आप लोग सजग रहिए, तैयार रहिए और हमारे साथ बने रहिएगा Magnet Brains पर। चलिए देखिए, स्क्रीन पर लिखा हुआ है कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत ऐच्छिक vigyannauka most most important questions, ठीक है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम सुनकर ही हम लोग क्या है, बहुत हतोत्साहित हो जाते हैं। अरे आज तो कुछ ऐसा मिलने वाला है कि परीक्षा में हमको कुछ मोस्ट मिल जाएंगे। तो आपको मैं बता दूं कि आपके अभ्यास कार्य के अलावा भी इसमें कुछ ऐसे प्रश्न होंगे जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी होंगे। चले जल्दी से पहला प्रश्न आपके सामने, और उसके पहले प्रश्न के पहले लिखा हुआ है कि परीक्षा उपयोगी प्रश्नाः, परीक्षोपयोगी लिखा है ना, तो वहां पर देखें परीक्षा धन उपयोगी और प्रश्नाः, मतलब परीक्षोपयोगी प्रश्नाः। देखें यहां गुण संधि का प्रयोग किया गया है। यहां देख लें, परीक्षा धन उपयोगी बराबर परीक्षोपयोगी प्रश्नाः, यहां पर लगी हुई है आपकी प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत पद। कौन सा पद लगा है? बहुवचनांत पद। और बहुवचनांत पद लगने का कारण यही है कि एक प्रश्न नहीं है, दो प्रश्न नहीं है, बहुत सारे प्रश्न यहां पर मिलने वाले हैं हमको। ठीक, अगर एक प्रश्न होता तो प्रश्न होता, एक एक वचन लगा होता प्रथमा विभक्ति का। दो प्रश्न होते तो प्रश्नौ लिखा होता, कौन? द्वितीय विभक्ति का, वो प्रथमा विभक्ति का द्विवचन। और यहां पर तो लगा है प्रश्नाः, बहुत सारे प्रश्न हैं, तो याद रखिएगा हमको आज कुछ ना कुछ अतिरिक्त ऐसा मिलेगा जो हमारी परीक्षा से संबंधित होगा। पहला प्रश्न दिया हुआ है, जरा देखेंगे। तदेव गगनम सैव धरा कविता संग्रह कस्य कृतिरस्ति। तदेव गगनम सैव धरा कविता संग्रह कस्य कृतिरस्ति। कस्य कृतिरस्ति, कृतिरस्ति, कृतिरस्ति का मतलब समझ रहे हैं कौन सी संधि है? देखिए कस्य पर तो हम बाद में आपसे चर्चा करेंगे, लेकिन कृतिरस्ति पर पहले चर्चा करेंगे। कृतः धन अस्ति कृतरस्ति, ठीक है ना। देखें कृति ही ऐसे लिखेंगे, कृति ही धन अस्ति, ये लिखा हुआ है कृति ही धन अस्ति। अब यहां बन गया है कृतिरस्ति। क्यों बन गया है? विसर्ग संधि का योग और विसर्ग से पहले छोटी ई का आगमन और उसके बाद स्वर का होना और विसर्ग के स्थान पर रा का आना, यही हमारे लिए कृतरस्ति का संकेत है। रा जब यहां आ जाएगा विसर्ग के स्थान पर तो यह आधा रा आता है। आगम क्योंकि संस्कृत में कैसा होता है? आधा होता है, ठीक। और जब संस्कृत का रा आ जाएगा आधा तो आ इसमें मिल जाएगा और रा हमारा क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा। चलें यहां एक बार देख लीजिए, ये लिखा हुआ है कृतिर, ये रा आ गया। अब ये अस्ति यहां ज्यों का त्यों हम लिख देंगे, अस्ति लिख दिया। अब हम जब इसको वर्ण सम्मेलन कृत्य करेंगे तो ये शब्द हमारा बनेगा कैसे? कृतरस्ति।
तो आपको समझ में आ गया होगा, कृति माने रची, रची गई है, और अस्ति माने है, और कस्य माने किसके द्वारा, कस किसके द्वारा रची गई है। ठीक, जो कविता संग्रह है तदेव गगनम सैव धरा नामक जो कविता संग्रह है वो कस्य माने किसके द्वारा, कस्य माने किसके द्वारा, कृति माने रचा और अस्ति माने है, किसके द्वारा रचा है। याद रखना, आप देखिए एक एक प्रश्न का अगर अर्थ आपका सही निकलेगा तो आपसे आंसर पूरा बनेगा, और अगर यहां पर अगर हम नहीं देख पा रहे हैं कि इसका अर्थ क्या है तो वहीं हमारा प्रश्न क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। याद रख लेना। तो यहां कृतिरस्ति कस्य, अब ये कस्य भी हमारा याद रखना कि किसका रूप है और कौन सी विभक्ति का है, ये विशेष रूप से याद रखने योग्य है। ठीक, चलिए यहां हम आपको बताते हैं कि जो कस्य लिखा हुआ है ये कस्य हमारा किम का रूप है। किसका रूप है? किम। और किम का मतलब होता है क्या, किम का मतलब क्या। अब क्या जो किम के रूप चलेंगे तो आपको सबको पता है कि प्रथमा विभक्तियां कितनी होती हैं हमारी, सात होती हैं। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। ये हमारी सात विभक्तियां। संबोधन को अगर मिला लिया जाए तो हमारी विभक्तियां कितनी हो जाएंगी, आठ हो जाएंगी। याद रख लेना। ठीक, अब यहां ये विभक्तियां जो चलती हैं एक वचन, द्विवचन और बहुवचन के हिसाब से चलती हैं। कैसे चलती हैं? तीन वचनों में और विभक्तियों में वर्णित होता है। किसी भी शब्द का सर्वनाम रूप हो या कोई भी शब्द हो, सर्वनाम शब्द हो या शब्द हो, याद रख लेना, संज्ञा शब्द हो या सर्वनाम शब्द हो, रूप चलेगा तो कैसे चलेगा, विभक्तियों में। अब यहां हमने आपको बताया कि किम का रूप है कस। अब हमें पता लगाना है कि ये कस कौन सा रूप है, तो हमें सबसे पहले किम का रूप आना चाहिए। अब किम का रूप चलाएंगे हम तो एक वचन में कहा, दूसरी द्विवचन में हम द्वितीय विभक्ति में चलेगा कम, तृतीया में चलेगा केन, और चतुर्थी में चलेगा कहा कम केन कसमई, पंचमी में चलेगा कस्मात, षष्ठी में चलेगा कस, सप्तमी में चलेगा कस्मिन, कस्मिन। अब आपको मैं एक बात और बता दूं कि संबोधन सर्वनाम शब्दों का नहीं होता है। सर्वनाम शब्द तो सबके नाम है ना, क्यों? इसीलिए यहां पर संबोधन नहीं होगा, और जब संबोधन यहां नहीं होगा तो हमारी सप्तमी तक ही इसका रूप बनेगा। इतना याद रख लेना। ठीक, अब हम यहां ये हमने बना लिया। अब द्वितीया में चलेगा कौ, यहां कौ, काभ्याम, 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 यहां चलेगा कयोह, कयोह। यहां तक तो समझ में आ गया ना ये। अब यहां पर के, कान, कई, केभ्या केभ्या, केसाम, केसु केसु, ये हमारे इस प्रकार से रूप चलते हैं। अब प्रश्नवाचक में सबसे महत्वपूर्ण होता है किम का रूप। अगर प्रश्नवाचक प्रश्न को प्रश्न को समझना है, अभी आपके बहुत सारे प्रश्न ऐसे आएंगे कि प्रश्न निर्माण करने के लिए आएंगे, इसीलिए आपको ये सर्वनाम रूप याद करना बहुत आवश्यक है, याद रख लेना। अगर आपको ये सर्वनाम रूप किम का नहीं है तो आप अभी कर लीजिए, आज से याद रखना कि आपको ये दो दिन के अंदर क्या होना चाहिए, तैयार होना चाहिए, क्योंकि प्रश्न निर्माण करने के लिए इन्हीं की आवश्यकता होती है। देखें यहां किम का रूप चलेगा तो यहां लिखा हुआ है कस्य, कौन सा लिखा हुआ है, कस्य लिखा है, तो कस्य हमारा कौन सी विभक्ति में लगा हुआ है, षष्ठी विभक्ति में लगा। किसमें लगा, षष्ठी विभक्ति में लगा हुआ है कस्य। अब एक बात और याद रखना कि इनको याद जब हमें करना है तो आप इनको बहुत अच्छे से याद कर पाएंगे। कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन् कौ कौ काव्यम काव्यम काभ्याम कयो कयो के कान कई केभ्य केभ्य केसम केसु, ऐसे याद कर सकते हैं आप। इनको पहले एक वचन के याद करें। अब इसके आधार पर आप किस किस के चला सकते हैं, किम के हो गए, यद के रूप चलेंगे तो यद में आ जाएगा यह, प्रथमा विभक्ति में यह, यह यम एन यस्मै यस्मात् यस्य यस्मिन्। यहीं पर आप चला सकते हैं किसके, एतद के, एतद के, तो चलेगा एसः एतम एतेन एतस्मै एतस्मात् एतस्य एतस्मिन्, इसके भी रूप चला लेंगे आप। यहीं पर आप चला लेंगे सर्व के रूप, किसके, सर्व के, तो आप बनाएंगे सर्वः सर्वम सर्वेण सर्वस्मै सर्वस्मात् सर्वस्य सर्वस्मिन्, इस प्रकार से आप रूप चला लेंगे। तो याद रखना कि आपको ये किम के रूप बहुत जरूरी है। तो कस्य किस कहाँ का रूप है हमारा, षष्ठी विभक्ति का रूप है, ठीक। अब वो ये कह रहा है तदेव गगनम सैव धरा कविता संग्रह कस्य कृतिरस्ति, जो तदेव गगनम सैव धरा नामक हमारी कविता है वो किसके द्वारा रची गई है, ठीक। तो अगर आप इनको याद करेंगे तो आप इनको इस प्रकार से जरूर याद करें। कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन्, कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन्, यः यम येन यस्मै यस्मात् यस्य यस्मिन्, सर्वः सर्वं सर्वेण सर्वस्मै सर्वस्मात् सर्वस्य सर्वस्मिन्, एषः एतम् एतस्मिन् एतेन एतस्मै एतस्मात् एतस्य एतस्मिन्, ऐसे आप रूप करें। प्रथमा द्वितीया कौ कौ तृतीय चतुर्थी पंचमी काभ्याम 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 षष्ठी सप्तमी कयोः कयोः, बनेगा कि नहीं बनेगा? फिर वहां बहुवचन में आए के कान कई केभ्या केभ्या के साम केसु, बनेगा कि नहीं बनेगा? वहां अगर आप इनको लगाएंगे किसी भी सर्वनाम रूप को, यह यान यही एभ्या एभ्या एसाम एसु, बनेगा, सारे रूप एक समान बनेंगे। अगर एक रूप आप सीख लेंगे तो सर्वनाम के आपको पांच, दस, बीस, पच्चीस जितने भी रूप हैं सारे आपसे बन जाएंगे। तो ये बहुत अच्छी बात है कि एक रूप को सीखने पर हमें बहुत सारे रूप मिलते हैं। जैसे आप राम के रूप सीखेंगे तो आकारांत आप कहीं चले जाएं, संसार का कितना भी शब्द रूप हो लेकिन आकारांत पुल्लिंगवाची होगा तो राम के समान चलेगा। अब आकारांत रमा के समान, अगर रमा के रूप आपको तैयार हैं तो आकारांत संसार का कोई भी आ जाए स्त्रीवाची शब्द आपसे रमा के समान चलेगा, सारे बनेंगे। मुनि शब्द है, इकारांत है, पुल्लिंगवाची है, तो मुनि के रूप, इसके बाद आप हरि के ले आओ, ठीक है ना, रवि के ले आओ, कोई भी ले आओ आप, इस पुल्लिंगवाची इकारांत शब्द सारे मुनि के समान चलेंगे। तो याद रखना रूप, आपको रूप की भी हम क्लास लगाएंगे, याद रखना, लेकिन उससे पहले भी आपको थोड़ा सा क्या है देखते रहना है, आपकी पुस्तकों में लिखे भी रहते हैं तो इनको थोड़ा सा देखते रहना, जब जाकर के ये सारे हमें अर्थ समझ में आते हैं। ठीक, हम आपको अर्थ बताते हैं लेकिन आपको थोड़ी देर के लिए तो समझ में आएगा, लेकिन थोड़ी देर समझने से कुछ नहीं होने वाला। पूरा हमें परीक्षा से संबंधित भी प्रश्न पढ़ना है। और अब आपको मैं बता दूं कि ये हमारी जो इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद जो हमारी ये पढ़ाई का हमारा टाइम होता है, इसमें हमको बहुत सारी चीज़ें ऐसी पढ़नी पड़ती हैं कि हमें जो हमारी ग्रेजुएशन में भी हमें काम में देती हैं, अर्थात स्नातक में भी हमें काम देंगी और स्नातकोत्तर तक हमें काम दे दी। क्योंकि जब आपने इलेवेंथ में और ट्वेल्थ में Sanskrit ली है तो ये मान के चलिए कि आगे भी आपको Sanskrit ही लेना है, और जब आगे Sanskrit लेना है तो याद रखना कि नवीन ज्ञान को प्राप्त करने के लिए पूर्व ज्ञान की आवश्यकता होती है। कोई भी अगर आप नया काम करना चाहते हैं तो अगर आपको उसका अनुभव नहीं है तो फिर उसको सीखने में बहुत समय लगेगा, लेकिन अगर आपको पहले से उसका अनुभव है तो आप बहुत जल्दी उसको क्या कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं। इसीलिए नवीन ज्ञान को प्राप्त करने के लिए पूर्व ज्ञान की आवश्यकता होती है, होती है, होती है। इस बात को आपको स्वीकार करना पड़ेगा और यही हमारा पूर्व ज्ञान है। पूर्व ज्ञान ये अभी आपको बताने की जरूरत नहीं, ये तो हमें सिक्स सेवंथ एट्थ ट्वेल्थ में आ जा, सिक्स सेवंथ नाइन्थ तक आ जाने चाहिए। ये हमारी जो प्राइमरी लेवल की परीक्षाएं होती हैं इनमें हमें सारे रूप आ जाने चाहिए थे, धातु रूप आ जाने चाहिए थे, आ जाने चाहिए थे कि नहीं? तो विभक्तियों का ज्ञान, कारकों का ज्ञान, संधि, समास आदि ये सब हमारे सिक्स सेवेंथ का है। लेकिन फिर भी कभी-कभी ऐसा होता है कि नहीं सीख पाते हैं, तो अभी कोई हमारे लिए बहुत ज्यादा समय नहीं निकल गया। याद रखना, धीरे धीरे करत करत अभ्यास के जड़मत होत सुजान, और रसरी आवत जात है शिल्प होत निशान। अगर हम प्रयास करते रहेंगे तो निरंतरता, कोई जरूरी नहीं है कि आपने सिक्स में नहीं सीख पाया तो आप ट्वेल्थ में नहीं सीख पाएंगे, ऐसा भी कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि हमारा ये विद्या धन एक ऐसा धन है कि इसका कोई समय सीमा नहीं है। आप जब बैठ जाएंगे तब ये अध्ययन वो आपके लिए लाभकारी होगा, याद रखिएगा। तो उसने कहा है कि तदेव गगनम सैव धरा कविता संग्रह कस्य कृतिरस्ति, किसके द्वारा कृति की गई है, रची गई है। ठीक, तो यहां हमें अर्थ समझ में आ गया और अर्थ के साथ प्रश्न निर्माण करने का भी ये पता चल गया है। तो यहां किसके का शब्द आया है, तो के चिन्ह क्या है, का, के, की, के, ये शब्द हमारे षष्ठी के हैं, इसीलिए यहां षष्ठी विभक्ति लगाई गई है। तो प्रश्न निर्माण करने के लिए भी हमें यहां समझ, अब यहां से हम देखेंगे कि देखें उत्तर में लिखा हुआ है तदेव गगनम सैव धरा, ये तो प्रश्न का प्रश्न ही हमने लिख दिया। फिर लिखा कविता संग्रह, जो कविता संग्रह ये भी हमने जो कहते हो लिख दिया। अब कस्य के स्थान पर क्या लिखा, प्रोफेसर श्रीनिवास रथस्य लिखा है, और फिर ज्यों कहते हो हमने कृतिरस्ति लिख दिया है। लिख दिया कि नहीं, मतलब पूरे प्रश्न का उत्तर लिखने में हमें परिवर्तन केवल इतना करना पड़ा, करना पड़ा कि नहीं। चलिए, अगर आपको दिक्कत जा रही है तो हम यहां ये आपका क्या करे दे रहे हैं, यहां से रफ करे दे रहे हैं, अब आपको समस्या नहीं जाएगी। चलिए, ये प्रोफेसर श्रीनिवास रथस्य। अब आप पूछेंगे कि सर यहां पर रथस्य में षष्ठी विभक्ति क्यों लगी? रथस्य में जो यहां श्रीनिवास रथस्य उनका पूरा नाम है, याद रखना। श्रीनिवास रस महोदय जो हैं पुरी के रहने वाले हैं और पुरी में जन्मे हैं। पुरी कहाँ है? उड़ीसा, पुरी जगन्नाथपुरी है ना, तो वही पुरी में ये जन्मे हैं और उड़ीसा उनका प्रांत है। उस उड़ीसा प्रांत में इन्होंने कितने 40 वर्षों तक कविताओं का संग्रह किया और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा रह करके इन्होंने अपना अध्ययन अध्यापन भी किया और Sanskrit का इन्होंने बाल्यकाल में ज्ञान भी प्राप्त कर लिया और माता पिता के साथ रह करके Sanskrit का ज्ञान किया और उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहां पहुंच गए? काशी विश्व हिंदी विश्वविद्यालय, ठीक है ना। काशी विश्वविद्यालय पहुंचे तो वहां से उच्च शिक्षा को ग्रहण किया और जाकर के मध्य प्रदेश में ही अपना कार्यकाल करने लगे। मतलब नौकरी जो, जो एक उद्देश्य होता है ना व्यक्ति का कि हमको पढ़ लिख करके ये जॉब करनी है, तो उन्होंने भी अपना क्या कर्तव्य निभाया, जाकर के विक्रम विश्वविद्यालय में प्राध्यापक और विभाग अध्यक्ष के रूप में इन्होंने काम किया। तो कितनी इन्होंने परिश्रम बहुत किया और 40 वर्षों तक कविताओं का संग्रह किया, Sanskrit में कविताएं लिखी और फिर इनकी सारी कविताओं को क्या कर दिया गया, हिंदी में अनुवाद करके प्रसारित भी कर दिया गया। और वही प्रसारित करने के बाद आज हम विज्ञाननौका को पढ़ रहे हैं। विज्ञाननौका एक कविता है, आप लोगों ने पढ़ी भी है और पूरा पूरे एक भाग, दो भाग, तीन भाग में और कंप्लीट रिवीजन चैप्टर में भी आपने अगर अध्ययन किया हो तो याद रख लेना कि उन्होंने विज्ञान को लेकर के क्या-क्या संकेत किए हैं कि विज्ञाननौका समानीयते विज्ञान रूपी नौका को क्या किया जा रहा है? लाया जा रहा है। विज्ञान रूपी नौका क्या? व्यक्ति संस्कार को भूल करके, व्यक्ति अपने कर्तव्यों को भूल करके, अपनी प्राचीन पद्धति को भूल करके विज्ञान के रूप में कैसे जा रहा है कि जिसने सारी मर्यादा, क्या गुरु दीक्षा, भ्रातृ दीक्षा, अर्थात भाईचारे की भावना को भुला करके क्या करने लगे? बस विज्ञान, कंप्यूटर, दूरभाषा यंत्र। पचास बैठे हुए परिवार के दसों दस सदस्य हैं और दस के दस अगर घर में एक कमरे में बैठे हुए हैं तो सब मोबाइल में रहेंगे, एक दूसरे से बातचीत कोई नहीं करेगा। यही हमारे कवि समझाना चाहते हैं कि अपनी परंपरा और अपनी मर्यादा को ना भुलाएं, अपनी संस्कृति को ना भुलाएं। संस्कृत को हमने क्या कर दिया है? अपने नीचे डाल दिया है। हमारा, हम स्वयं इसके जिम्मेदार हैं कि हमारी Sanskrit, हमारी संस्कृति पतन की ओर जा रही है। हमने Sanskrit को क्या कर दिया है? जो उद्यान में लगी हुई घास के समान उसको कर्तन कर दिया है, काट दिया है। हमने स्वयं उसको सुखा दिया है। हम आज स्वयं क्या कर रहे हैं कि हमारे घरों में जो तुलसी के पौधे लगे रहते थे, जो एक शुद्ध वायु का वातावरण करते थे, ऐसे पौधों को हटा करके नागफनी, कैक्टस आदि पौधों को हमने लगाने की कोशिश, कंटकिन्याह पौधा क्या करने लगे हम? रोपण करने लगे हैं। केवल सुंदरता को देखते हैं कि इससे हमारा घर क्या होगा, सुंदर होगा, हमारी उपवन इससे सुंदरता दिखेगी। लेकिन व्यक्ति ये नहीं समझ रहा है कि वातावरण हमारा कैसा हो रहा है। तो वही श्रीनिवास रथ जिन्होंने जो निवेदन कर रहे हैं, आग्रह कर रहे हैं लोगों से कि अपनी संस्कृति को मत भुलाओ, विज्ञान को इतना मत लेकर के अपने ऊपर वो कर लो कि आज उसी में मुग्ध होकर के आप संस्कृति को भुलाते जा रहे हैं। कैसे? तो यहां षष्ठी लगी हुई है, जब यहां षष्ठी लगी तो यहां भी हमारी क्या होगी? षष्ठी लगेगी। एक बात याद रखना, जब आपसे पूछा जाएगा प्रश्न निर्माण करने के लिए तो आपसे दिया जाएगा उत्तर, आपको दिया जाएगा क्या? उत्तर। और नीचे लिखा होगा तदेव गगनम सविधरा कविता संग्रह प्रोफेसर श्रीनिवास रथस्य कृतिरस्ति एतस्य प्रश्न निर्माणम कुरुतः, इसका प्रश्न निर्माण करो। एतस्य क्या करो? प्रश्न निर्माणम कुरुता, इसका प्रश्न निर्माण करो, प्रश्न बनाओ। ये तो उत्तर हो गया। अब प्रश्न निर्माण करेंगे तो ये किसकी कृति है तो ये हटाएंगे हम और लास्ट में देखेंगे कि विभक्ति कौन सी लगी हुई है। लास्ट में हमने देखा कि इसमें षष्ठी विभक्ति लगी, हमें कैसे पता चला कि इसमें षष्ठी विभक्ति लगी? तो हमें राम के रूप आने चाहिए। किसके रूप आने चाहिए? राम के रूप आने चाहिए। और राम के रूप क्या है? अकारांत पुल्लिंगवाची है। अकारांत पुल्लिंगवाची है तो अकारांत पुल्लिंगवाची रूप कैसे चलेंगे? तो बोले राम रामम रामेण रामाय रामात रामस्य रामे ही राम, प्रथमा द्वितीया रामौ रामौ, तृतीय चतुर्थी पंचमी रामाभ्याम रामाभ्याम रामाभ्याम, षष्ठी सप्तमी रामयोः रामयोः संबोधन है हे रामौ। अब बहुवचन में आ जाएंगे, रामा रामान रामैः रामेभ्य रामेभ्य रामाणाम रामेषु संबोधन है हे रामा। रूप हमें पता होना चाहिए। अगर रूप हमें तैयार हैं तो हमने पता लगा लिया कि षष्ठी विभक्ति का एक वचन लगा हुआ है। षष्ठी विभक्ति का एक वचन राम का रूप यहां लगा है तो वैसे चलेगा रथस्य रामः रामम रामेण, रथः रथम रथेण। चलेंगे कि नहीं चलेंगे? बहुत बहुत अच्छे। अगर आप समझ पा रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि आपको दोबारा प्रश्न निर्माण की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं से सारे प्रश्न निर्माण भी बन जाएंगे। ठीक, अब यहां हमने देखा कि यहां षष्ठी विभक्ति एक वचन लगा। अब तत्काल हम किस पर गए? हमें तत्काल जाना है किम, किम का रूप जो अभी मैंने बताया है। देखें यहां, यहां बताया है ना, कहा कम, प्रथमा द्वितीय। अब हमें प्रश्न निर्माण करने के लिए सर्वनाम रूप ढूंढना पड़ेगा किम का। अब किम का रूप देखा हमने, कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन्, कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन्, कह कम केन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन्। अब आप खुद ढूंढ लोगे। अब यहां देखें, रामः रामम रामेण रामाय रामात् रामस्य रामस्य कस्य रामस्य कस्य रामस्य कस्य, मिल गया कि नहीं मिल गया? रामस्य कस्य रामस्य कस्य, षष्ठी में मिला, मिल रहा है ना, रामस्य कस्य रामस्य कस्य, मिलता जुलता पद। ठीक, अब यहां दे, अगर यहां लगा देंगे हम, कहा लगा देंगे तो कहा में तो रामः आता है ना, तो रामः यहां रथस्य से मिल रहा है क्या? नहीं मिलेगा। तो यहां हमने यहां से क्या उठाया, इसको हटाया पूरे नाम को और कस्य जोड़ दिया और प्रश्न निर्माण हो गया। क्या हो गया? प्रश्न निर्माण हो गया। तो ये सारी चीजें हमें याद रखना है कि प्रश्न निर्माण करने के लिए भी इनकी आवश्यकता होती है। आपको, मुझे लगता है कि पूरा प्रश्न आपको समझ में आ। पहले प्रश्न पर चर्चा इतनी सारी हो रही है, याद रख लेना। अभी धीरे धीरे इसके हम ड्यूरेशन कम करते जाएंगे। क्यों? क्योंकि पहला प्रश्न अगर आपको अच्छे से समझ में आ रहा है तो आपकी दिमाग, आपका दिमाग स्वयं दौड़ने लगेगा कि कहां कहां कौन कौन सी चीजों की आवश्यकता है, याद रखना। चलिए, बहुत अच्छी बात है। दूसरे प्रश्न पर चलेंगे। दूसरा प्रश्न हमारा परीक्षा उपयोगी क्या रहेगा? पहला प्रश्न तो यही कि जो तदेव गगनम सैव धरा नाम की कविता संग्रह है वो किसके द्वारा रचा गया है? तो श्रीनिवास रथ के द्वारा रचा गया है। ठीक, अब यहां से आपको एक बात और बता दूं कि अभी मैंने ये आपके सारे प्रश्नों को नहीं देखा, लेकिन ऐसा प्रश्न आएगा श्रीनिवास रथ कहां के हैं? तो उड़ीसा पुरी। पहला दूसरा दूसरा प्रश्न बन गया। अब वो पूछेंगे श्रीनिवास रथ जी ने इस कविता संग्रह में कितने कार्य, कितने वर्षों तक इसमें लेखन कार्य किया? कितने वर्षों तक? चत्वारिंशत वर्षाणि, चालीस वर्षों तक, चालीस वर्षों तक इन्होंने इसमें काम किया। ठीक, अब वो पूछेंगे कि श्रीनिवास रथ रथ जी का कार्यकाल कौन से विद्यालय विश्वविद्यालय में रहा? तो आप बताएंगे कि विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैनी प्राध्यापक के पद पर रहे। और बोले विभाग अध्यक्ष कहाँ रहे? विक्रम विश्वविद्यालय में विभाग, संस्कृत के विभाग अध्यक्ष भी रहे। तो ये सारी चीजें हमें याद होनी चाहिए। ठीक, चले, इन्होंने बाल्यकाल में अपनी संस्कृत की शिक्षा किससे प्राप्त की? तो माता पिता, माता पितरों से। ठीक है ना। चलें आगे देखें, लिखा हुआ है दूसरा प्रश्न, अद्य किम न लोक्यते, आज क्या नहीं देखा जा रहा है, आज क्या नहीं दिखाई दे रहा है, आज क्या नहीं दिखाई दे रहा है, जो सब कुछ क्या है डूबता जा रहा है, आज कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसा किसने कहा? कविता में कहा गया है। क्या?
बताएं, विश्व बंधुत्व की भावना को नष्ट किया जा रहा है और ज्ञान रूपी गंगा को क्या किया जा रहा है? विलुप्त किया जा रहा है। क्या किया जा रहा है? विलुप्त किया। विलुप्त का मतलब विश्व बंधुत्व की भाईचारा हमारा नष्ट हो रहा है और विश्व और ज्ञान रूपी गंगा हमारी क्या हो रही है? जा रही है। और लास्ट में विज्ञान रूपी विज्ञान नौका समानीयते, और विज्ञान रूपी नौका को लाया जा रहा है। जरा देखेंगे, अद्य मतलब आज, अद्य का मतलब आज, आज किम माने क्या, किम माने क्या, ना माने नहीं, आज क्या नहीं दिखाई, लोक्यते, लोक्यते मतलब दिखाई दे रहा है, आज क्या नहीं दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है, आज क्या नहीं दिखाई दे रहा है? तो देखें, अद्य ज्ञान गंगा विलुप्तेति न लोक्यते, आज जो ज्ञान रूपी गंगा विलुप्त होती जा रही है वो आज दिखाई नहीं दे रही है। ज्ञान रूपी गंगा क्या है? जो संस्कार थे, ऐस ज्ञान रूपी गंगा क्या है? और आपको मैं बता दूं, यहां पर विज्ञान को तो नौका कहा गया है ना, नौका का मतलब नाव, नाव जो हम बोट, बोट जानते हैं ना, तो बोट को, बोट के ऊपर से हम लोग चलते हैं, तो बोट अगर जल नहीं रहेगा, पानी नहीं रहेगा, तो बोट को कहां चलाएंगे आप? आप खुद इस बात पर विचार करें कि जब पानी नहीं रहेगा तो बोट कहीं चलने के काम की रहेगी क्या? नहीं रहेगी। तो यही उन्होंने कहा है कि विज्ञान रूपी नौका आज हमारे यहां लाई जा रही, लेकिन ज्ञान रूपी गंगा क्या हो रही है? विलुप्त हो रही है। अब गंगा विलुप्त हो जाएगी ज्ञान की तो बोट कहां चलेगी? आप चलिए विज्ञान पर आप आधारित हो जाइए। विज्ञान अगर चला, विज्ञान को आप ला रहे हैं लेकिन ज्ञान नहीं होगा तो विज्ञान भी क्या करेगा? समझ रहे हैं ना? तो ज्ञान कहां से मिला? वेदों से, शास्त्रों से, पुराणों से, ये सब ज्ञान वहीं से आ रहा है। कोई भी आप ग्रंथ उठा करके देखें तो ये हमारा जो सब ग्रंथ आ रहा है, जो विज्ञान आपको आज पढ़ा रहा है, ये सब वेदों से मिल रहा है। तो ऐसी संस्कृति को मत भुलाएं, हमारी संस्कृत को। हमारा कर्तव्य है कि हमें ऊपर ला करके फिर से उस पद पर लाना है जिस पद की वो अधिकारी है संस्कृत। ये हमारा प्रण हो, ये हमारा दृढ़ संकल्प हो कि संस्कृत सर्वे भाषायाः जननी अस्ति, सभी भाषाओं की मां है, तो उसको मां का दर्जा मिलना चाहिए। हमारा और आपका सबका कर्तव्य है। याद रखिएगा, अद्य ज्ञान गंगा विलुप्तेति न आलोक्यते। आज ज्ञान रूपी गंगा क्या हो रही है? विलुप्त हो रही है। आज ज्ञान रूपी गंगा को क्या है, कोई समझ नहीं पा रहा है कि ज्ञान क्या है। चलिए अगला प्रश्न हमारा रहेगा, तीसरा प्रश्न हमारा, यत्र कुत्रापि शांति समुद्र समुद्र वीक्षते तत्र किम समायोज्यते। यत्र माने यहां, कुत्र माने कहां, अपि माने भी।
यहां कहां, यहां भी और कहां भी, चाहे कहीं की बात हो, आज यहां कहां कहीं पर भी शांति समुद्वीक्षते, शांति दिखा, आजकल जहां कहीं भी शांति दिखाई दे रही है, तत्र किम समायोज्यते, वहां समझ लेना है कि क्या हो रहा है, आज वहां विज्ञान रूपी विध्वंस का बीज डला हुआ है। यही पूछ रहे हैं कि जहां कहां शांति दिख रही है तत्र किम समायोज्यते, वहां पर क्या है, वहां पर यह समझ लेना कि क्या समायोज्यते, क्या बोया जा रहा है, वहां क्या बो दिया गया है ऐसा कि शांति है। अच्छा, आपको सीधी भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जिस घर में बिल्कुल शांति हो, जिस घर में बिल्कुल शांति हो तो समझ लेना कि है तो पर्सन वहां उस घर में है दस पर्सन, लेकिन शांति उस घर में ऐसी है कि जैसे कोई ना हो। उसका कारण क्या है? विज्ञान। विज्ञान क्यों? सब अपने अपने कमरों में, अपने अपने रूम में शिफ्ट हैं और सारे अपने अपने मोबाइलों में, कंप्यूटरों में लीन हैं, किसी से कोई मतलब उन्हें नहीं है। इसका मतलब कौन सा बीज वहां बो दिया गया है? विज्ञान नौका, विज्ञान रूपी विध्वंस का बीज वहां बो दिया गया है। व्यक्ति संस्कार को भूल गया है, परिवार घर में रहकर भी व्यक्ति क्या है, एक दूसरे से बात नहीं करना चाहता है। वही यहां पूछा जा रहा है कि यत्र माने यहां और कुत्र माने कहां, जहां कहां भी, जहां कहां भी शांति समुद्र वीक्षते अर्थात दिखाई दे रही है, तो वहां क्या समायोज्यते, वहां क्या समायोज्यते माने क्या बो दिया गया है, क्या रख दिया गया है जिससे कि यहां पर क्या है, शांति ही शांति दिखाई दे रही है। वहां शांति ही शांति बिल्कुल से रूप से बिल्कुल एकदम प्रस्तुत की जा रही है, आखिर है क्या? ठीक, तो उन्होंने कहा यत्र कुत्रापि शांति समुद्वीक्षते तत्र विध्वंस बीजम समायुज्यते, अर्थात जहां पर शांति दिख रही है, यत्र कुत्र अपि माने भी, जहां पर भी शांति दिखाई दे रही है वहां विध्वंस का बीज बोया गया है। और विध्वंस का बीज क्या है? नष्ट करने का बीज। कौन? विज्ञान। विज्ञान ने एक ऐसा बीज बो दिया है व्यक्ति के अंदर कि वह सारी मर्यादाओं को भूल गया है और हर जगह शांति ही शांति दिखाई दे। अब आपको मैं बता दूं, यत्र माने यत्र यहां, कुत्र कहां, ये हमारे सारे अव्यय हैं। अपि माने भी, ये भी हमारा क्या, कुत्रापि में कौन सी संधि? दीर्घ संधि। कुत्रापि में कौन सी? कुत्र धन अपि कुत्रापि दीर्घ संधि रहेगी, ठीक है ना। शांति समुद वीक्षते, समुद अलग हो जाएगा, वीक्षते अलग हो जाएगा, समुद वीक्षते। तत्र भी अव्यय है विध्वंस बीजम और सम आयोज्यते अर्थात समायोज्यते, यहां हो जाएगी दीर्घ संधि, समधन आयोज्यते समायोज्यते।
ये हमेशा याद रखना कि जब जब किसी विज्ञान रूपी नौका को उन्होंने लाने की कोशिश की तो वहां हमेशा शांति रही और शांति का कारण विज्ञान है। इसीलिए हमारा, हमारे आचार्य, हमारे कविवर यह निवेदन कर रहे हैं कि संस्कृत का पतन ना होने दे। जो गर्त में हमारी संस्कृत जा रही है उस संस्कार को भुला करके, उस संस्कृति को भुला करके आपको यहाँ विज्ञान रूपी नौका लाने की आवश्यकता नहीं। विज्ञान को लाएं, ये आपका कर्तव्य है। समय के अनुसार परिवर्तन जरूरी है, लेकिन हमारी विज्ञान रूपी नौका को हमें क्या है, जो हमारी संस्कृति है उसको डुबाना हमारा, उसको ऊपर लाना हमारा कर्तव्य है, डुबाना नहीं, याद रखना। तो यहां हमारे कविवर बहुत निवेदन कर रहे हैं कि संस्कृत संस्कृति है हमारी, और संस्कृति को हमें उद्यानों की बगीचा की दूब की भांति काट करके अलग नहीं रखना है, उसको सुखाना नहीं है, उसको फिर से हरा भरा बनाना है। इसके लिए हमें अपने सहयोग रूपी जल को उसमें सिंचन करना है। यही हमारा क्या है, निवेदन है। इस प्रकार से श्री रथ महोदय ने क्या किया है कि विज्ञान रूपी नौका को हमारे आधार पर चला दिया है, ठीक है ना। चलें आगे देखेंगे, आगे देखेंगे हम। अगला हमारा प्रश्न रहेगा चौथा नंबर, देखिएगा। चलिए देखेंगे, हमारा चौथा प्रश्न रहेगा। चौथा प्रश्न कहता है अद्य केसाम कथा श्रूयते। आज, अद्य मतलब आज, केसाम माने कैसी और कथा माने कथा, श्रूयते माने सुनाई दे रही है। आज किस प्रकार की कथा सुनाई दे रही है, आज क्या क्या सुनाई दे रहा है, ये कोई आज जान नहीं सकता। यहां पूछा गया है, ठीक। अद्य आज किस प्रकार की कथा सुनाई दे रही है। अद्य गोपनीय आयुधानाम कथा श्रूयते। आज ऐसा सुनाई दे रहा है, आज केवल विज्ञान से यही हमको सुनने को मिल रहा है कि जहां देखो जहां आणविक अस्त्र, आणविक अस्त्र, गोपयुधानाम मतलब ऐसे गोपनीय अस्त्रों का आयुध, आयुध माने अस्त्र, ऐसे गोपनीय अस्त्रों की चर्चाएं हो रही हैं कि आज इसको यहां फेंक दिया जाए तो आज पूरी सृष्टि क्या हो जाएगी, तबाह हो जाएगी। तो गोपनीय आयुधानाम अर्थात ये छोटे छोटे अणु पणु परमाणु परमाणु बम ऐसे आदि इनकी चर्चाएं हो रही है। यही यही सब कुछ सुनाई दे रहा है कि आज उस जगह क्या हो गया, आज उस जगह ये बम गिर गया है। तो आज यही गोपनीय गोपनीय आयुधानाम कथा श्रूयते, यही यही कथाएं हमें सुनाई दे रही हैं। अद्य, अद्य क्या है, अव्यय, अद्य मतलब आज, ठीक। श्रूयते केसाम, अच्छा ये बताएं केसाम कहां बनेगा हमारा, कहां बनेगा केसाम, अभी मैंने बताया है केह कान कई, केह कान कई केभ्या, केभ्या केसाम, केभ्य केभ्य केसाम केसु, देखें मिल गया केसाम। अब कहाँ मिला? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, मतलब षष्ठी का बहुवचनांत है ये। क्या है ये? अद्य केसाम कथा श्रूयते, आज किस प्रकार की कथा सुनाई दे रही है, ठीक। तो केसाम कहाँ का है? षष्ठी विभक्ति बहुवचन का रूप है। चले आगे, गोपनीय आयुधानाम, इसमें भी षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। क्यों लगी है? क्योंकि यहां षष्ठी का बहुवचन, तो यहां पर भी षष्ठी का बहुवचन ही होगा, ठीक है ना। चले अब ये प्रश्न निर्माण है, अगर ये प्रश्न आ जाता है, ये उत्तर आ जाता है, तो इसको हटा करके ये केसाम जोड़ेंगे तो क्या बनेगा हमारा? प्रश्न निर्माण हो जाएगा। भूतले किम परिच्छीयते, भूतले किम परिच्छीयते, भूतल में आजकल क्या हमारी भूतले माने पृथ्वी में, पृथ्वी है ना, भूतले माने पृथ्वी, और किम माने क्या, परिच्छीयते माने क्या है, किस क्या नहीं हो पा रहा है आज, जीव रक्षा परिचीयते। पृथ्वी पर तो जीव रक्षा हो नहीं रही है, लेकिन विज्ञान कहाँ ढूंढने जा रही है? आकाश में, अंतरिक्ष में। तो भूतले किम, किम माने क्या, भूतले में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लगा है। क्या लगा है? सप्तमी का एक वचन लगा हुआ है, ठीक। भूतले सप्तमी का एक वचन, सप्तमी विभक्ति में जैसे हमारा बनेगा राम के रूप रामे, वैसे भूतले, ठीक। किम माने क्या, परिक्षीयते, यहाँ पर भी परि उपसर्ग पूर्वक छी धातु से क्षीयते बन गया, ठीक। लेकिन यहाँ पर याद रख लेना कि अयते है आत्मनेपद का रूप बना हुआ है। भूतले जीव रक्षा परीक्षीयते, भूतले भूतल पर जीवों की तो रक्षा होना संभव नहीं है, और क्या है, अंतरिक्ष में जीव रक्षा को नासा, जीव नासा कुत्र अनुसंधीयते। देखें ये आ गया है अगला प्रश्न, जीवनासा कुत्र अनुसंधीयते, जीवनासा कुत्र अनुसंधीयते, जीव जीवन की आशा कहां पर अनुसंधीयते, कहां पर खोजी जा रही है, ठीक। जीवनासा अंतरिक्षे अनुसंधीयते, जीव राछा जीव नासा कहाँ अंतरिक्ष में अनुसंधीयते खोजी जा रही है कि मंगल पर हमको जीवन मिल जाए और चंद्रमा पर हमको जीवन मिल जाए, तो वहां जीवन की आशा को ढूंढा जा रहा है, लेकिन जो पृथ्वी पर जीवन है उस पर कोई चर्चा नहीं है, उसकी कोई किसी को कोई फिक्र नहीं है। तो जीव नासा, अब जीवन जीव नासा में हमारी दीर्घ संधि है, कौन सी संधि है? दीर्घ संधि। देखें जीवन, जीवन धन आशा जीवनाशा, ठीक, क्या बनेगा? जीवनाशा, आ आकर के इसमें मिल जाएगा तो ये बनेगा जीवनाशा। दीर्घ संधि, कौन सी संधि? दीर्घ संधि। अब लिखा हुआ है जीवनाशा अंतरिक्ष, जीवनाशा अंतरिक्ष, जीवनाशा अंतरिक्ष में हमारी देखें, ये देख लेंगे जीवनाशा अंतरिक्ष में कौन सी संधि है? जीवनाशा धन अंतरिक्ष, अंतरिक्ष, यहां पर देख लेंगे जीवरासा अंतरिक्ष में, तो ये आ हमारा अवग्रह के रूप में आ जाएगा, तो हमारी पूर्व रूप संधि हो जाएगी। कौन? जीवनासा, जीवनासा अंतरिक्ष, अवग्रह, अवग्रह चिन्ह आ जाएगी, पूर्व रूप संधि आ जाएगी, ठीक है ना। अंतरिक्ष, और अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष में जो लगी हुई है ये सप्तमी विभक्ति का कौन सा रूप लगा है? सप्तमी विभक्ति का एक वचन, सप्तमी विभक्ति का एक वचन अनुसंधीयते रूप बना हुआ है आत्मनेपद का, ठीक। और कुत्र लगा हुआ है, कुत्र की जगह याद रख लेना, कुत्र जहां लगा होगा वहां सप्तमी विभक्ति ही होगी, याद रख लेना। और कुत्र की बात हम एक और बता दें आपको कि कुत्र जहां स्थानवाची शब्द की बात आ जाए तो वहां हमें प्रश्न निर्माण करते समय क्या करना चाहिए? कुत्र का प्रयोग करना चाहिए। किसका प्रयोग करना चाहिए? कुत्र का। भूतले, भूतल में जीव रक्षा क्या, अगर क्या आता है तो किम होगा। जीव रक्षा परीक्षते, तो यहाँ जैसे जीव रक्षा लिखा हुआ है और जब कोई विभक्ति ना लगी हो तो किम का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये हमारी क्या है, प्रश्न निर्माण भी एक साथ होता जा रहा है। चले आगे देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न होगा हमारा सातवें नंबर का, लेखकानुसारेण, लेखकानुसारेण अद्य किम अस्तम गतम। लेखक के अनुसार, लेखक अनुसार, लेखक के अनुसार अद्य माने आज, किम माने क्या, अस्तम गतम माने क्या डूबता चला जा रहा है, क्या डूबता चला जा रहा है। तो लेखक के अनुसारेण अद्य विश्व बंधुत्व दीक्षा गुरुणाम व्रतम धर्म संस्कार तत्वम च अस्तम गतम। देखें लेखकानुसारेण, पहली बात तो लेख लेखक अनुसारेण दीर्घ संधि लगी हुई है। कौन सी संधि? दीर्घ संधि। दीर्घ संधि है लेखक धन अनुसारेण, अनुसारेण, ठीक। यहाँ का आ ले लिया और यहाँ का आ ले लिया, दोनों मिलाएंगे बड़ा आ बन जाएगा, और बड़ा आ बनेगा तो लेखक, लेखक आ धन नुसारेण, नुसारेण, ठीक। आ को इसमें मिलाएंगे, लेखक, लेखका नुसारेण, नुसारेण, लेखकानुसारेण, ठीक। तो दीर्घ संधि समझ में आ गई, यहां होगी दीर्घ संधि, आकाश वर्णे दीर्घ, दीर्घ संधि हो गई। अब अद्य विश्व बंधु, अब यहां ये देखना है अनुसारेण में कौन सी विभक्ति लगी हुई है, ये देख लीजिए। यहाँ अनुसारेण में जैसे रामेण वैसे लगी हुई है अनुसारेण, तो यहाँ कौन सी कौन सी संधि हो जाएगी? तृतीय विभक्ति तृतीया विभक्ति एक वचन का रूप यहाँ हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा लेखिकानुसारेण। अब बात करें हम कि इसमें दीर्घ संधि हो गई, तृतीया का एक वचन होगा। अद्य मतलब आज, अद्य मतलब आज, किम माने क्या, और अस्तम माने डूबता हुआ, डूबता हुआ, डूबता हुआ, गतम माने जाता, डूबता हुआ, ठीक है ना। अब देखें, अब उन्होंने कहा लेखक के अनुसार आज क्या डूबता हुआ या अस्त होता हुआ चला जा रहा है, तो लेखकानुसार, लेखक के अनुसार अद्य माने आज, विश्व बंधुत्व दीक्षा मतलब पूरे संसार में भाईचारे की भावना, भाईचारे की भावना, गुरुणाम माने गुरुओं, बहुवचनांत षष्ठी का लगा है तो गुरुओं की जो मर्यादा थी, व्रतम था, व्रत था, गुरुओं की परंपरा थी, धर्म संस्कार, और जो धर्म संस्कार था एक आदर सत्कार था, तत्वम ऐसे तत्व, और ऐसे तत्व अस्तम गतम, ऐसे तत्व क्या हो रहे हैं, अस्तम गतम, डूबते हुए चले जा रहे हैं, ठीक है ना। तो आज लेखक के अनुसार क्या क्या इस विज्ञान रूपी नौका के माध्यम से क्या क्या चला गया, विश्व बंधुत्व की दीक्षा चली गई, गुरुणाम व्रतम और धर्म संस्कार तत्वम चा अस्तम गतम, ठीक है ना। चलें आगे देखेंगे अगला प्रश्न, अद्य किम न संचिंत्यते, आज क्या नहीं संचिंत्यते माने चिंता की जा रही है, आज किसकी चिंता नहीं की जा रही है, उस पर कोई विचार नहीं किया जा रहा, आज किसी के बारे में नहीं सोचा जा रहा है। तो किम माने क्या, किसके बारे में, अद्य संस्कृति ज्ञान रक्षा न संचिंत्यते, आज संस्कृति और ज्ञान की रक्षा के लिए किसी को कोई चिंता नहीं है, आज इसके बारे में सोचना लोगों की क्या कोई भावना नहीं रह गई है। अद्य संस्कृति ज्ञान रक्षा न संचिंत्यते, आज संस्कृति और ज्ञान की रक्षा के लिए कोई चिंतन नहीं हो रहा है, कोई विचार नहीं किया जा रहा, ठीक है ना। चले आगे देखेंगे, अगला हमारा प्रश्न रहेगा, इदानीम किम समानीयते, इदानीम इस समय क्या लाया जा रहा है, सम आनीयते, इदानीम माने इस समय, किम माने क्या, सम आनीयते माने लाया जा रहा है, आज आनीयते लाया जा रहा है, आनीयते लाया लाना नी धातु और सम आ उपसर्ग पूर्वक नी धातु से समानीयते बनेगा। इदानीम माने इदानीम समय, ठीक, इस समय आधुनिक युग में क्या लाया जा रहा है, तो इदानीम विज्ञान नौका समानीयते, इदानीम इस समय क्या है, विज्ञान रूपी नौका समानीयते, विज्ञान रूपी नौका को लाया जा रहा है। इस समय किसको लाया जा रहा है, विज्ञान रूपी नौका, विज्ञान की नौका को क्या किया जा रहा है, लाया जा रहा है, समानीयते। यहां देख लेंगे विज्ञान नौका इदानीम सम उपसर्ग पूर्वक अ उपसर्ग पूर्वक नी धातु, ठीक है ना, से बनेगा। अब आत्मने पद में यहाँ क्या है, तिप प्रत्यय रहेगा। क्या रहेगा, तिप प्रत्यय, ठीक। और इट का आगम होगा, याद रखिएगा। और क्योंकि आत्मने पद में बन रहा है नीयते, यण संधि का और यते बन जाएगा, यत का आगम इट का आगम होगा, ठीक। चलें तो ये बनेगा समा, समा बन गया और नी, नी बन गया है, नी हो गया। अब जब हम इट का आगम कर देंगे तो यहाँ इट आ जाएगा और तिप प्रत्यय से हमारा क्या बनेगा, यहाँ तिपकत्ती बचेगा शेष। अब देखें शमा नी ई तिप, ये भी हमारा चला जाएगा। और ता ताम झा, यहाँ तिप तस झी सिप थस था बस बस ता ताम झा, यहाँ सॉरी यहाँ हमारा कौन सा रहेगा, ता रहेगा, ता ताम झा ऐसे रहेगा, ता ता अताम झा ऐसे रहेगा ता। तो इट का आगम हो गया। अब इट का आगम से ई बचेगा, यण संधि का योग बनेगा तो ई के स्थान पर या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, या हो जाएगा समा नी या ता, और रूप बनेगा समानीयते। ये आत्मनेपद में रूप बन जाएगा समानीयते। तो कौन सी संधि हो जाएगी यहाँ, दीर्घ संधि, समधन आनीयते बन जाएगा, ठीक। ऐसे नहीं, ऐसे बना लीजिए दीर्घ संधि का योग, ऐसे दीर्घ संधि का जब हम विग्रह करेंगे तो ऐसे करेंगे, सम धन अनियते, अनियते समानीयते, ठीक। और अगर जैसे दीर्घ संधि आपको इसमें नहीं भी मिलती है तो आपको मैं बता दूं कौन सी संधि मिलेगी, फिर व्यंजन संधि मिलेगी। क्यों? जब विग्रह ऐसा होगा तब यहाँ व्यंजन संधि हो जाएगी। सम उपसर्ग को माना जाएगा तब व्यंजन संधि होगी, ठीक है ना। सीधा सीधा अनियते का आ आएगा, इसमें मिल जाएगा और समानीयते बन जाएगा, ठीक। इदानीम विज्ञान नौका समानीयते, आज विज्ञान रूपी नौका को क्या किया जा रहा है, लाया जा रहा है, ठीक है ना। तो यहां समझ में आया आपको, आज विज्ञान रूपी नौका को क्या किया जा रहा है, प्रेषित किया जा रहा है, लाया जा रहा है, और संस्कार रूपी सारे संस्कृति को भुलाया जा रहा है। चले आगे देखेंगे। सर्वनाशार्थ किम विद्योत्यते, सबकी सब चीज का नाश करने में क्या विद्युतते, किसकी भूमिका विद्यैव है, क्या विद्यैव, विद्यैव विद्याधन एव, सब सर्व सबका नाश किस चीज से हो रहा है, विज्ञान रूपी विद्या, ऐसी विद्या दी जा रही है, कौन सी, सर्वनाशार्थ विद्यैव विद्युत्यते।
सब जगह सभी क्या है, नष्ट ही नष्ट दिखा रहा है, सब जगह नाश, विनष्ट ही विनष्ट हो रहा है। आजकल विद्यमान क्या है? विद्यैव विद्या, विज्ञान रूपी नौका। ठीक, चले किम माने क्या, यहाँ विद्यैव में विद्याधन एव देखें वृद्धि संधि हो जाएगी। कौन सी संधि? विद्या धन एव विद्यैव, यहाँ बड़ा आ रहेगा, यहाँ ए रहेगा और यहाँ आ आई मिलकर के आई बनाएगा। क्या बनाएगा? आई। आई की दो मात्राएं रहेंगी। अब हम यहां से देखें, जब आ को निकाल लिया तो विद्य बन गया, विद्य और आई रहेगा और एव कौवा रहेगा। इसकी मात्रा इस पर दो लगेंगी हमारी, ठीक है ना। तो ये होगा विद्यैव, वा जुड़ जाएगा विद्यैव, इतना बन जाएगा विद्यैव। इसमें संधि होगी हमारी कौन सी? वृद्धि संधि। वृद्धि संधि ये यहां तक रहेगा। फिर लिखा सर्वनाशार्थ, तो सर्वनाशार्थ में सर्व, सर्वनाशार्थ में देखें सर्व धन सर्व नाशा, सर्वनाश धन अर्थ, ये बनेगा आ और आ दोनों मिलेंगे तो बड़ा आ और बनेगा हमारा सर्वनाशा, सर्वनाश धन आ धन क्या बनेगा? था। अब ये आ इसमें मिल जाएगा तो बनेगा हमारा क्या? सर्वनाशा, और था आकर के इसमें मिल जाएगा, ठीक है ना। जब ये इसमें मिल जाएगा तो ये बनेगा सर्वनाशार्थ। तो कौन सी संधि होगी यहां? दीर्घ संधि। कौन सी संधि होगी? दीर्घ संधि। और सूत्र रहेगा दीर्घ संधि का क्या? अकह सवर्णे दीर्घ। कौन सा सूत्र रहेगा? अकह सवर्णे दीर्घ। याद रखिएगा, अकह सवर्णे दीर्घ रहेगा, सर्वनाशार्थ यहां शब्द बन जाएगा। इतना ठीक। सर्वनाशार्थम किम विद्यते? सर्वनाशार्थम विद्यैव विद्यते। ठीक, चले आगे देखेंगे। अगला प्रश्न होगा अद्य किम आधीयते। अद्य किम आधीयते, आज आज क्या व्यक्ति सोच रहा है, चारों तरफ क्या दिखाई दे रहा है, क्या चारों तरफ ऐसा लग रहा है कि आज क्या किस किस चीज की संभावना दिखाई दे रही है, वो यहां पूछे। अद्य मतलब आज क्या माने, किम माने क्या, आधीयते माने उपसर्ग पूर्वक धी धातु से। आज चारों तरफ क्या क्या धारण दिखाई दे रहा है, तो आज युद्ध, तारका युद्ध संभावना आधीयते। आज आज ऐसा ही लग रहा है, आज चारों तरफ आज मनोवांछित लोगों की इच्छाएं ऐसी हो गई हैं, आज बस एक दूसरे में ये देख रहे हैं कि आज मिसाइलों के युद्ध की संभावना चारों तरफ दिखाई दे रही है। तारका युद्ध संभावना, और तारका तारका का मतलब मिसाइल, मिसाइलों से आज युद्ध होने की संभावना चारों तरफ क्या है, दिख रही है। तो किम माने क्या, और किम के स्थान पर तारका युद्धा तारका युधा, तारका युद्ध संभावना क्या हो रही है? अधि, अधीयते, दिखाई दे रही। प्रत्यहम किम संलक्ष्यते, प्रत्यहम किम संलक्ष्यते। भावना, संभाव, भावना में कौन सा रूप लगा हुआ है? जैसे रमा का रूप लगेगा वैसे भावना का रूप लगेगा प्रथमा का एक वचन। तो यहाँ तारका युद्ध संभावना में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है, याद रख लेना। ये आत्मनेपद की क्रिया हो जाएगी और अद्य हमारा अव्यय हो जाएगा। ठीक, प्रत्यहम किम संलक्ष्यते, प्रतिधन अहम, प्रतिधन अहम प्रत्यहम यण संधि हो जाएगी। किम माने क्या, संलक्ष्यते आज, प्रत्यहम प्रत्येक क्या है, दुर्निमित्ते भी संलक्ष्यते, आज दुष्टों, आज क्या देखा जा रहा है, चारों तरफ क्या दिखाई दे रहा है, तो प्रत्यहम, प्रत्यहम हमें आज क्या है, बिल्कुल एकदम दुर्निमित्तैव संलक्ष्यते, दुष्ट दुष्टता ही दिखाई दे रही है, नष्ट होना, सब कुछ नष्ट होने की कगार पर है, ऐसा दिखाई दे रहा है, संलक्ष्यते। ठीक, तो दुर्निमित्तई, दुर्निमित्तई में क्या है, दुर्निमित्तई में हमारी वृद्धि संधि है, प्रत्यहम में यण संधि है। प्रति धन अहम, प्रा ता ई धन अहम, अहम। ठीक, ई के स्थान पर क्या होगा? प्रा ता या अहम, अहम। या को इससे जोड़ेंगे तो ये बनेगा प्रत्यय, और आ इसमें जुड़ जाएगा तो ये हलंत रहता है तो पूरा हो जाएगा। ठीक, तो ये पूरा हो गया और अहम ये बन गया है प्रत्यहम। कौन सी संधि होगी? यण संधि होगी, यण संधि होगी। और सूत्र इसमें कौन सा रहेगा? इको यणचि, इको यणचि, ये हमारा इसमें सूत्र रहेगा, इको यणचि। ठीक है ना, तो ये प्रत्यहम बन गया। दुर्निमित्त ही देख लीजिए, इसमें वृद्धि संधि होगी। कौन सी संधि होगी? वृद्धि। दुर्निमित्त, दुर्निमित्त में धन एव, यहां का आ ले लिया, यहां का ए ले लिया, दोनों मिलेंगे, क्या बनेगा? आई बन जाएगा। क्या बनेगा? आई बनेगा। और आई बनेगा तो आई की मात्राएं कितनी होंगी? दो होंगी। और देखें यहां पर ये लिखा हुआ है दुर, दुर निमित्त, निमित्त, दुर्निमित्त, हलंत रहेगा, आई आ जाएगा, यहां ओ रहेगा, वह रहेगा, आई की मात्रा इस पर लगेगी, ठीक है ना, आई की मात्रा इस पर लगेगी तो ये होगी दुर्निमित्त निमित्तई, ऐसे बन जाएगा, वह आकर के इसमें जुड़ जाएगा दुर्निमित्तई। यहां पर कौन सी संधि हो गई? वृद्धि संधि। कौन सी संधि? वृद्धि संधि होगी। वृद्धि संधि का सूत्र आपको पता होगा, वृद्धिरादैच। कौन सा सूत्र? वृद्धिरादैच। पहली बात। अब यहां पर और कौन सी संधि होगी ये भी हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है। तो ये दुर्निमित्तई में तो वृद्धि संधि है, लेकिन दुहुधन निमित्तई आ जाए अगर, दुहुधन, दुहुधन निमित्तैव ऐसा अगर आ जाता है तो फिर कौन सी संधि होगी? विसर्ग लग गया है, याद रख लेना। तब फिर कौन सी संधि होगी? विसर्ग के स्थान पर रा हो जाएगा और बन जाएगा दुर्निमित्त, ऐसे दुर्निमित्त, ठीक है ना। तो यहां पर अब बनेगा हमारा कौन सा? विसर्ग संधि, और विसर्ग संधि बनेगी तो विसर्ग के स्थान पर रकार हो जाएगा और रा आएगा, पीछे स्वर नहीं है इसलिए ये ऊर्ध्वगमन भी हो जाएगा। ऊर्ध्वगमन का मतलब समझ रहे हैं? ऊर्ध्वगमन का मतलब होगा कि जल तुम्बिका न्यायन रेफस्य ऊर्ध्वगमनम, ठीक है ना। जिस प्रकार से सूखी तम, तंबी को, लौकी को अगर डुबा देने पर, उसके पानी में डुबाने पर वह नीचे नहीं रह सकती है, उसी प्रकार से अगर हमारे पास पीछे स्वर नहीं है तो रा बीच में अगर आधा होता है तो वह क्या हो जाता है, पीछे वाले वर्ण पर क्या हो जाता है, रेफस्य ऊर्ध्वगमनम। तो जल तुम्बिका न्यायन रेफस्य ऊर्ध्वगमनम यहां बन गया होगा। सारी चीजें आपको आयुधानाम, ठीक, तो तारका युद्ध संभावना याद रखिएगा। चलें आगे देखेंगे हम, प्रश्न अगला होगा हमारा। हाँ चलिए, इसमें परीक्षा उपयोगी प्रश्नों को इतने ही रखे गए थे। द्वादश प्रश्नों को आज हमने बहुत अच्छे से किया और याद रखना कि परीक्षा से उपयोगी यह बहुत सुंदर प्रश्न थे और इनसे प्रश्न और भी अतिरिक्त आप प्रश्न बनाने की कोशिश करिएगा, हम कोशिश भी करेंगे, लेकिन याद रखना कि अगर परीक्षा से संबंधित प्रश्न हैं तो उनको हमें बहुत अच्छे से तैयार करना भी होता है, ठीक है ना। तो कोई नहीं, आप बढ़िया से आराम से पढ़ते रहिएगा और हमारे साथ आप किसी भी माध्यम से हो, चाहे आप CBSE हिंदी मीडियम हो, चाहे CBSE इंग्लिश मीडियम हो, आप चाहे यूपी बिहार बोर्ड कहीं से भी संबंधित हो, आप तो बस बने रहिएगा और पढ़ते रहिएगा अच्छे से Magnet Brains के साथ। धन्यवाद।